यस, देखिए एक vector का क्वेश्चन देखते हैं, दिखने में काफी कॉम्प्लिकेटेड दिखता है, पर क्या इसकी शॉर्ट ट्रिक्स या सिंपलेस्ट वे हो सकता है वो बात करता हूं मैं। देखिए क्या दिया है, ए कैप, ए कैप मतलब होता है यूनिट vector, दिख भी रहा है आई माइनस टू जे, इसके मॉडुलस का डिवाइड किया यानी यूनिट vector दिया है, यानी अगर आप इसका मैग्नीट्यूड निकालेंगे तो वन आएगा। सिमिलरली बी कैप कितना दिया है, two I plus J plus three K by root fourteen. अगर मैं आपसे बोलूं इसका भी मॉड निकालो तो वो भी वन आएगा। यहाँ पे ट्रिक्स छुपी हुई है, अगर आपको गिवन vector यूनिट vector दिया है तो आप क्या कर सकते हैं, आप इसे आई भी मान लेंगे ना तो भी चलेगा, इसे जे भी मान लेंगे तो भी चलेगा। अब दो तरीके हो सकते हैं सोचने के। यहां पर बोला है two A vector plus B vector dot of A vector cross B vector into A vector minus two B vector. यानी यहां पर अगर हम समझें तो हम या तो पूरा ए और पूरा बी रखें, यहां पर पूरा ए और बी का क्रॉस मल्टीप्लाई ये करें, इस पर थोड़ा सा टाइम लग सकता है। सिंपलेस्ट अप्रोच, क्योंकि गिवन vector यूनिट vector है, आप चाहें तो ऐसे भी कर सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ टू आई प्लस जे, ये क्योंकि इसका भी मैग्नीट्यूड वन है, I cross J cross of I minus two J. अब याद ये रखना है आपको, तो देखिए जैसे आपने लिखा टू आई प्लस जे, यहां पर लिखा I cross J cross I minus two J. अब आपको यहां पर इतना सा एक काम करना है, ये आई जे के मानने से आपके लिए बहुत ईजी हो गया। अब देखिए क्या होगा कि आपको ये पता होना चाहिए, ये हमेशा मिस्टेक होती है कि आई जे के में क्या रिजल्ट होता है, तो आप ऐसे लिखा करें और याद रखें जब भी एंटी क्लॉकवाइज जाएंगे तो आप पॉजिटिव लिखेंगे, क्लॉकवाइज जाएंगे तो निगेटिव। जैसे अभी आप अगर देखें तो आई क्रॉस जे बोला है, तो आई क्रॉस जे जो है वो होता है के, तो आप इसको ऐसा लिख सकते थे टू आई प्लस जे, यहां पर आता K cross I minus two J. अब जैसे अगला रिजल्ट क्या है, अब देखो ध्यान से, आप अगला रिजल्ट लिखेंगे तो टू आई प्लस जे, यहां लिखते तो K cross I minus two बाहर लिख दो, के क्रॉस जे, कांस्टेंट बाहर आ जाएगा। कभी ऐसा लिखा देखो ना टू ए क्रॉस बी, तो इसका मतलब टू आप बाहर भी लिख सकते हैं, राइट। अब एक चीज बताइए, के क्रॉस आई की बात करूं तो जैसे ही के क्रॉस आई की बात करूंगा तो ये एंटी क्लॉकवाइज है, तो के क्रॉस आई तो जे होगा, पर के क्रॉस जे, तो के क्रॉस जे मतलब ये घड़ी की डायरेक्शन में हो गया तो माइनस आई होगा, तो K cross J minus I होगा। तो इसका मतलब ये मिला टू आई प्लस जे और ये मिल गया आपको J plus minus minus plus हो जाएगा टू आई, तो एक तरह से टू आई प्लस जे का ये हो गया होल स्क्वायर। अब ओपन कर दीजिए तो आप लिखते हैं four I square plus J square my plus four I dot J, I dot J zero होता, आई और जे का स्क्वायर वन वन होते हैं, तो फोर प्लस वन कितना हो गया फाइव, तो आपको नेट रिजल्ट मिल गया फाइव, राइट।